मैं बताना चाहूँगा कि blog से कितना कमा सकते हैं। अगर बात करें फिगर्स में बात करें कि कितना कमा सकते हैं, तो जी हाँ, आप जॉब से ज़्यादा कमा सकते हैं। धीरे धीरे इनकम बढ़ना चालू हुआ तो मुझे लगा यार कि काफ़ी सही है। और अगर मैं आपको दिखाऊं कि लास्ट मंथ जो मेरी इनकम आई थी एडसेंस से, यानी कि blog से। Namaste Dosto, स्वागत है आपका एक और शानदार और इंस्पायरिंग वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि Blogging Se Kitna Paisa कमा सकते हैं, क्या हम जॉब से ज़्यादा कमा सकते हैं या फिर जॉब के इतना भी कमा सकते हैं। काफ़ी सारे लोगों का सवाल था। और blog से पैसे कितने दिन में आते हैं, यानी कि अगर आपने आज blog बनाया तो कितने दिन के बाद पैसे आने शुरू होंगे और कितने आएंगे। और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि किस तरह के लोग Blogging कर सकते हैं और किन के लिए Blogging नहीं बना है या फिर वो लोग Blogging में असफल हो जाएंगे। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों अगर बात करें कि किस तरह के लोग Blogging से पैसे कमा सकते हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर देखिए इंटरनेट पे दो तरह के लोग हैं, एक कंज्यूमर है, एक क्रिएटर है। जो क्रिएटर है वो कंटेंट बना रहा है इंटरनेट पे तरह तरह के, कहीं पे blog पोस्ट शेयर कर रहा है, कहीं पे वीडियो शेयर कर रहा है, कहीं पे फोटो शेयर कर रहा है, मतलब कुछ ना कुछ चीज़ें कंट्रीब्यूट कर रहा है। एक उस तरह के लोग हैं जो सिर्फ कंज्यूम कर रहे हैं, यानी कि सिर्फ चीज़ें देख के एंटरटेन हो रहे हैं, लाइक वीडियो देख के एंटरटेन हो रहे हैं, blog पोस्ट पढ़ के एंटरटेन हो रहे हैं, या फिर कोई इन्फॉर्मेशन पढ़ के बस खुद को एंटरटेन करने के लिए चीज़ों को कंज्यूम कर रहे हैं। उसका यूटिलाइज करके वो वापस पैसे कमाने के लिए या फिर किसी को वैल्यू देने के लिए चीज़ों का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, सिर्फ अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए, एंटरटेन करने के लिए चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अगर आप इस तरह का माइंडसेट रखते हैं कि जो भी चीज़ सीख रहे हो इंटरनेट से या फिर कहीं से भी आपने सीखा हुआ है और आप इंटरनेट पे वापस दे रहे हो, तो ऐसे लोग पैसे कमा सकते हैं। आप अगर इंस्टाग्राम पे सिर्फ मीम शेयर कर रहे हो, फोटोज देख रहे हो और आप कुछ वापस दे नहीं रहे हो, कहने का मतलब आप कोई मीम क्रिएट नहीं करना चाहते, आप अगर यूट्यूब पे वीडियोस देख रहे हो तो आप कोई वीडियोस क्रिएट नहीं करना चाहते, आप अगर blog पोस्ट पढ़ रहे हो या फिर कोई भी चीज़ इन्फॉर्मेशन सर्च कर रहे हो गूगल पे, लेकिन वापस आप कुछ इंटरनेट को नहीं देना चाहते, तो ऐसे लोग पैसे नहीं कमा पाएंगे, Blogging से हो चाहे यूट्यूब से हो चाहे किसी भी तरीके से हो। सिंपल सी बात है, अगर आपको इंटरनेट से पैसे कमाने हैं तो इंटरनेट को भी कुछ देना पड़ेगा। कुछ का मतलब बहुत कुछ हो जाता है, एक क्वालिटी कंटेंट देना पड़ेगा, क्वालिटी वैल्यू देना पड़ेगा इंटरनेट को, तभी आप इंटरनेट से पैसे कमा सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि Blogging से पैसे कितने दिन में आते हैं या फिर कितने दिन बाद आएंगे अगर आप आज से ही शुरू कर रहे हो। मैं, मुझे याद है कि मेरा जो पहला पेमेंट आया था कुछ एक साल बाद आया था, लाइक एक साल बाद हंड्रेड डॉलर हुए थे और मुझे पेमेंट मिली थी।
तो खैर आपको कितना टाइम लग सकता है मैं आपको बताना चाहूँगा, कुछ इंसाइट आपको देना चाहूँगा। देखो सबसे पहली बात तो आप blog पे ऐसा नहीं कि आप कॉपी पेस्ट कंटेंट डाल दो, क्वालिटी कंटेंट होना चाहिए। क्वालिटी कंटेंट अगर आपको समझना है तो अपने फील्ड से रिलेटेड कोई भी कीवर्ड आप सर्च करो, जिस भी फील्ड में आपका इंटरेस्ट है वो गूगल पे आप सर्च करो। अब उसमें जो भी टॉप में आर्टिकल्स आ रहे हैं आप उनको पढ़ो, देखो उनका स्टाइल क्या है, लिखने का तरीका क्या है, क्या क्या चीज़ें वो ऐड कर रहे हैं उस क्वेरी के साथ में, उस क्वेरी के आंसर में क्या क्या चीज़ें ऐड कर रहे हैं। तो समझो कि वो जो कंटेंट है काफ़ी अच्छा कंटेंट है। अब जो आप कंटेंट बनाओगे उससे बेटर कंटेंट बनाओगे अगर आपको रैंक करना है, अगर आपको ट्रैफिक लाना है। तो पहले आपका जो फोकस होना चाहिए पैसे पे नहीं होना चाहिए, क्वालिटी कंटेंट बनाने पर होना चाहिए। दूसरी बात करते हैं कि ट्रैफिक आना कब से शुरू होगा। कोई भी नया blog अगर हम बनाते हैं तो उसकी अथॉरिटी बिल्ड होने में, उस पर ट्रैफिक आने में टाइम लगता है। टाइम कितना लग सकता है, एक महीने के बाद से तो धीरे धीरे रैंकिंग शुरू होती है, लेकिन वो रैंकिंग होती है सातवें आठवें पेज पे। तो पहले दूसरे पेज पे आने में तीन से तीन महीने चार महीने तक लग जाते हैं और ये प्रोसेस काफ़ी धीरे धीरे होता है। जैसा कि मैंने बताया कि एक स्लाइटली मतलब धीरे धीरे चीज़ें बढ़ेंगी और अचानक से एक्सपोनेंशियली ग्रोथ होता है हमारे ट्रैफिक में। डे वन से अगर आपको ट्रैफिक लाना है तो आपको सोशल मीडिया पे शेयर करना पड़ेगा, साथ ही साथ आपको अपनी ब्रांडिंग करनी पड़ेगी हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे। कोरा एक प्लेटफॉर्म काफ़ी सही है ब्लॉगर्स यूट्यूबर्स के लिए या फिर I think हर तरह के क्रिएटर्स के लिए। साथ ही साथ आप लिंक्डइन, ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक जैसे प्लेटफॉर्म पे आप अपना ब्रांडिंग करो। तो अगर ओवरऑल बात करें कि कितने दिन के बाद आपके पैसे कमाने शुरू हो सकते हैं या फिर शुरू होने के चांसेस है, तो कम से कम आप छः महीना पकड़ के चलिए। अगर छः महीने का आपके अंदर पेशेंस है तो ही आप Blogging Se Paise earn करना शुरू कर पाएंगे। चलिए बात करते हैं कि blog से कितने तरीकों से पैसे कमा सकते हैं, क्या-क्या तरीके हैं जिनसे हम पैसे कमा सकते हैं। तो सबसे पहला जो तरीका है, जो सबसे ईजी तरीका है, वो है गूगल एडसेंस, जो ज़्यादा करके जो ब्लॉगर्स सीखते हैं या फिर जो हिंदी ब्लॉगर्स है ज़्यादा करके गूगल एडसेंस का ही यूज़ करते हैं, गूगल एडसेंस से पैसे कमाते हैं। दूसरा तरीका हो जाता है Affiliate Marketing. Affiliate Marketing आपको पता ही होगा, अगर आपको नहीं पता तो गूगल पे आप सर्च करोगे आपको हजारों आर्टिकल मिल जाएंगे। तो हजारों नहीं पढ़ने, एक दो आर्टिकल पढ़ो, आपको कंप्लीटली समझ में आ जाएगा कि Affiliate Marketing क्या होता है। तो Affiliate Marketing भी काफ़ी सही चीज़ है पैसे कमाने के लिए blog के थ्रू। तीसरा हो जाता है कि स्पॉन्सर्ड पोस्ट। स्पॉन्सर्ड पोस्ट का भी काफ़ी अच्छा खासा पैसा मिलता है, लेकिन शुरुआत में नहीं स्पॉन्सर्ड पोस्ट आते हैं, उसके लिए एक साल डेढ़ साल बाद आपको लोग अप्रोच करते हैं स्पॉन्सर्ड पोस्ट के लिए। तो जिस भी कैटेगरी से रिलेटेड आपका blog है, जिस भी निश से रिलेटेड blog है, उस तरह के प्रोडक्ट्स, उस तरह के ब्रांड्स आपको अप्रोच करते हैं स्पॉन्सर्ड पोस्ट के लिए। मैंने काफ़ी सारे स्पॉन्सर्ड पोस्ट किए हुए हैं, काफ़ी सारे एप्लीकेशंस के मैंने किए हुए हैं, काफ़ी सारे गैजेट्स का मैंने स्पॉन्सर्ड पोस्ट किया हुआ है। फोर्थ आ जाता है जो काफ़ी इजी और काफ़ी सही मेथड मुझे लगता है, जो होता है लिंक प्लेस करना। आपको इसमें आर्टिकल भी नहीं पब्लिश करना होता है, किसी दूसरे blog का आर्टिकल आपके blog पे कोई अगर आर्टिकल मैच कर रहा है तो वहां पर आप लिंक दे सकते हो। उसके भी उतने ही चार्जेस होते हैं ऑलमोस्ट जितने हम स्पॉन्सर्ड पोस्ट के लिए चार्ज करते हैं। तो अगर आपके blog का डी ए पी ए यानी कि आपके blog का जो अथॉरिटी है काफ़ी अच्छा है, मतलब डेढ़ साल दो साल से आप अच्छा खासा blogging कर रहे हो तो आप हंड्रेड से टू हंड्रेड डॉलर तक चार्ज कर सकते हो। और डिपेंड करता है कि और जितना अच्छा होगा और आप इससे ज़्यादा बढ़ाते जाओगे। मैं आपको बताऊंगा कि आ, कितना मैं चार्ज करता हूँ, कितना मैं पैसे लेता हूँ स्पॉन्सर्ड पोस्ट के लिए और गेस्ट पोस्ट के लिए या फिर लिंक लगाने के लिए। तो I think ये जो चार मेजर तरीके हैं blog से पैसे कमाने के लिए, इसके अलावा बहुत सारे तरीके हैं जो बिगिनर्स के लिए I think uh, मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। लेकिन फिलहाल ये जो चार चीज़ें हैं, आप जब शुरुआत करोगे गूगल एडसेंस के साथ कर सकते हो या फिर Affiliate Marketing के साथ कर सकते हो, उसके बाद आपको पोस्ट, स्पॉन्सर्ड पोस्ट और लिंक लगाने के पैसे मिलने लगेंगे। चलिए अब बात करते हैं कि blog से कितना पैसा कमा सकते हैं। देखिए, blog पर भी पैसे डिपेंड करते हैं कि ट्रैफिक किस तरह का है। Affiliate Marketing वाले जितने भी ब्लॉग्स है काफ़ी अच्छा खासा पैसा कमाते हैं compare to the Google AdSense. तो यहाँ पर ट्रैफिक से भी हम कंपेयर नहीं कर सकते। बहुत लोगों को मैंने देखा है जिनके blog पर हज़ार से दो हज़ार ही ट्रैफिक होता है पर डे का और इजीली तीस से चालीस डॉलर कमा लेते हैं। वहीं पे अगर आप गूगल एडसेंस से आपने मोनेटाइज किया हुआ है और हज़ार से दो हज़ार ट्रैफिक है तो आप हार्डली तीन से पाँच डॉलर तक आप कमा पाओगे हज़ार दो हज़ार ट्रैफिक के लिए। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि गूगल एडसेंस और Affiliate Marketing के बीच में इतना डिफरेंस क्यों होता है, अफिलिएट वाले चीज़ों से पैसे ज़्यादा क्यों आते हैं, एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए, अभी कोरोना से पहले जो एडसेंस पे जो आरपीएम था इंडियन blog पे अराउंड, मतलब मैं जो ब्लॉग्स रन करता हूँ उनमें थे कुछ तीन से चार डॉलर के बीच में रहता था, लेकिन कोरोना के बाद से काफ़ी कम हो गया है, दो से तीन डॉलर के बीच में, मतलब तीन डॉलर हार्डली ही जाता है, लाइक दो डॉलर मैं मान के चलता हूँ। अब Affiliate Marketing की बात करते हैं। Affiliate Marketing में मानते हैं हज़ार पेज व्यू पे चालीस से पचास क्लिक्स आए आपके, जो भी आपने प्रोडक्ट आपने डाले हुए हैं उस जो भी आर्टिकल लिखा हुआ है, जो भी प्रोडक्ट का अफिलिएट लिंक आपने डाला हुआ है, उस पर चालीस से पचास क्लिक्स आए, तो दो से तीन लोगों ने खरीदा होगा प्रोडक्ट। अगर मान के चलो आपकी प्रोडक्ट में एक प्रोडक्ट सेल होने पे दस डॉलर का कमीशन मिल रहा है, ऐसे बहुत सारे ईयरफोन्स हैं, ऐसे बहुत सारे लैपटॉप्स अगर बात करें तो लैपटॉप में तो ज़्यादा ही मिलता है, लेकिन ईयरफोन्स ऐसे बहुत सारे हैं जिनमें अच्छा खासा कमीशन मिलता है। तो आपको प्रोडक्ट्स फाइंड करने हैं आपके नीच के हिसाब से, तो मैं मान के चलता हूँ दस डॉलर एक कमीशन मिलता है, तो दस डॉलर दो से तीन महीने बोला तो आराम से ट्वेंटी टू थर्टी डॉलर बन गए एक हज़ार पेज व्यू पे। कहाँ पे दो से तीन डॉलर और कहाँ अफिलिएट में ट्वेंटी से थर्टी डॉलर, वो एक मैं टेन डॉलर एवरेज मान के चल रहा हूँ, पाँच डॉलर भी हो सकता है और दो तीन डॉलर भी हो सकता है कमीशन, वो डिपेंड करता है आप क्या प्रोडक्ट का आप अफिलिएट कर रहे हो। तो इतना फ़र्क होता है गूगल एडसेंस और Affiliate Marketing में। लेकिन आप बिगिनर हो, आपको ज़्यादा नहीं समझ में आ रहा है कि अफिलिएट में किस तरह के प्रोडक्ट्स पे करूं, तो आप फिलहाल गूगल एडसेंस वाले ही blog बना सकते हो। जो लोग हिंदी ब्लॉगर्स हैं, अफिलिएट करना बड़ा मुश्किल है, जो लोग इंग्लिश में करते हैं तो थोड़ा सा ईजी हो जाता है, कन्वर्सन बढ़ जाता है, जो कन्वर्सन रेशियो है काफ़ी बढ़ जाता है। तो दोस्तों अब मैं बताना चाहूँगा कि blog से कितना कमा सकते हैं।
ये तो आपने देख लिया कि किस किस तरीके से कमा सकते हैं। अगर बात करें फिगर्स में बात करें कि कितना कमा सकते हैं, तो जी हाँ, आप जॉब से ज़्यादा कमा सकते हैं, लेकिन एक टाइम के बाद अगर आपका blog ग्रो हुआ, ट्रैफिक आया, तो आप जॉब से भी ज़्यादा कमा सकते हैं। जब मैंने शुरू किया था तो मेरे दिमाग में तो यही आया था कि मैं blog की इतना कमा लूँ, सॉरी मैं जॉब की इतना कमा लूँ तो मेरा काम हो जाएगा। और कुछ एक डेढ़ साल के बाद मैं एक डिसेंट जॉब की इतना मैं अर्न करने लगा था मेरे blog से ही सिर्फ। धीरे धीरे इनकम बढ़ना चालू हुआ तो मुझे लगा यार कि काफ़ी सही है। और अगर मैं आपको दिखाऊं कि लास्ट मंथ जो मेरी इनकम आई थी एडसेंस से, यानी कि blog से, आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूं, आप देख सकते हैं लास्ट मंथ का जो आ, मुझे आया था, इतना blog से मैं अर्न कर पा रहा हूँ आज के टाइम में। लेकिन ये भी डिपेंड करता है कि ट्रैफिक अगर ऊपर हुआ तो बढ़ भी सकता है, ट्रैफिक नीचे हुआ तो घट भी सकता है। तो इसके लिए आपको मेंटली प्रिपेयर होना भी ज़रूरी है, साथ ही साथ आपको मेहनत करते रहना भी ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि एक बार आपने blog बना दिया, कंटेंट पोस्ट कर दिया तो व्यूज़ आ ही रहे हैं। आपको कंटेंट को अपडेट भी करते रहना है, बार बार रिफ्रेश करते रहना है कंटेंट्स को। जो कुछ अगर अपडेट आ रहा है उस आर्टिकल से रिलेटेड तो उसको भी अपडेट करते रहना ताकि आपकी जो रैंकिंग है बरकरार रहे। और लास्ट मंथ मैंने एक स्पॉन्सर्ड पोस्ट भी मैंने किया था, तो जिसके मुझे कुछ पचास डॉलर ही मिले थे। वो इंडियन कंपनी थी और पहचान के थे तो कम में मैंने कर दिया। आ, लेकिन जो स्टैंडर्ड जो मेरा प्राइस रहता है स्पॉन्सर्ड पोस्ट का, वो रहता है हंड्रेड से वन फिफ्टी डॉलर। वो भी डिपेंड करता है कि प्रोडक्ट क्या है, और लिंक लगाने के लिए कुछ हंड्रेड हंड्रेड से वन फिफ्टी डॉलर के आसपास मैं चार्ज करता हूँ अपने blog पे लगाने के लिए। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आप पूरा कैलकुलेट करो तो जो आपने देखा एडसेंस का जो रिपोर्ट देखा, प्लस आपने पचास डॉलर ए ऐड कर लो, और बाई चांस अगर कभी लिंक ऐड मिल जाते हैं। देखो इस समय जब से एक कोरोना आया है काफ़ी कम हो गया है। इसके पहले मैं मंथ में कम से कम दो तीन स्पॉन्सर्ड पोस्ट मिलते थे, दो तीन लिंक लगाने को मिल जाते थे, तो काफ़ी अच्छी खासी अर्निंग होती थी। इस समय थोड़ा सा डाउन है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। I think मैंने शेयर करने की कोशिश करी है, एक इंसाइट देने की कोशिश करी है। और मुझे पता है blog शुरू करते हैं लोग, उसमें से 90% लोग फेल हो जाते हैं सिर्फ इसीलिए कि वो पेशेंस नहीं रख पाते हैं। पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है। और सबसे बड़ी बात आपको यह पता लगाना है कि आप जो चीज़ें कर रहे हो वर्क क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं blogging में, काफ़ी सारे लोग blogging करते हैं, काफ़ी सारे लोग साइलेंटली blogging करते हैं और अच्छा पैसा कमाते हैं। मैं तो इतना ज़्यादा blogging में नहीं हूँ, लाइक पार्ट टाइम ब्लॉगर हूँ, लेकिन मैं चीज़ें इसलिए बताता हूँ कि blogging के बारे में आपको ज़्यादा कहीं सुनने को मिलता नहीं है, तो बहुत सारे लोगों को इस अपॉर्चुनिटी के बारे में पता नहीं होता है। ज़्यादा करके ब्लॉगर्स का यह मानना होता है कि अगर हम ये चीज़ें रिवील कर दें तो कंपटीशन बढ़ जाएगा और हमारे जो पैसे हम कमा रहे हैं वो कम हो जाएगा। लेकिन मेरा मानना है यार कि सब बढ़ें और सब करें, सब पैसे कमाएं, सबका ग्रोथ हो, सबका भला हो।
तो इसी के साथ दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो यार आप लाइक ज़रूर करो यार, इससे क्या होता है कि हमें मोटिवेशन मिलता है और अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने का। और दोस्तों जो लोग पहली बार आ रहे हैं इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं यहाँ पर ऐसे ही blogging से रिलेटेड या फिर मनी मेकिंग अपॉर्चुनिटीज़ से रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। और इसके अलावा मैं इंटरव्यूज़ भी करता हूँ इंस्पायरिंग लोगों का, इंस्पायरिंग पर्सनालिटीज़ का, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और इंस्पायरिंग वीडियो में। तब तक के लिए आप जहाँ भी रहो मचाते रहो।